हेलो दोस्तों, रणथम्भौर क्लासेज के अंदर आपका फिर से स्वागत है। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त Mukesh Saini, और अपन जो कंटिन्यू सीरीज अपनी चल रही थी, यानी कि सर्वे अपना सब्जेक्ट चल रहा था, उसी को कंटिन्यू करते हुए आज सर्वे का अपन नेक्स्ट जो अपना लेक्चर है उसको लेकर आए हैं। और सर्वे अपन स्टार्ट किया है, लास्ट तीन चार जो लेक्चर आपके हुए उसके अंदर अपन ने basic introduction, fundamentals and classifications of the survey की बात करी थी। लास्ट लेक्चर के अंदर अपन ने बात किया था कि अपना जो scales जो यूज़ करते हैं, कोई भी अपन मैप बनाते हैं सर्वे करते टाइम, जो भी ग्राउंड के अंदर जो मैप यूज़ करते हैं तो उसके अंदर scales अपन यूज़ करते हैं, तो वो स्केल आपका क्या होता है, तो स्केल की अपन ने जो स्टार्ट किया था लास्ट क्लास के अंदर उसी को कंटिन्यू करते हुए, यानी कि अपन ने जो दो scales लास्ट क्लास के अंदर पढ़ लिए थे और वो दोनों scales आपको पता है, एक तो अपन ने पढ़ा था प्लेन स्केल और एक पढ़ा था अपन ने diagonal scale, और दोनों को किस तरीके से कंस्ट्रक्ट किया जाता है उसकी भी बात अपन ने करी थी। तो अब आज की क्लास में अपन करेंगे कि आने वाले यानी कि जो अपने दो स्केल और बच रहे हैं जहां से आपके मोस्टली एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से बहुत बनते हैं, ठीक है। और मैं आज जैसे ही अपना ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, scales के बाद में एरर्स वाला, स्केल के बाद में एरर्स जो अपने एरर्स एंड जो आपके प्रोबेबिलिटी है, तो उसका जब खत्म हो जाएगा, यानी कि जो जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होता है तो उसके बाद में अपन एक ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चंस की यानी कि एमसीक्यूज की आपके साथ में मैं शेयर करूंगा, ठीक है। एमसीक्यूज की अपन एक क्लास लगाएंगे जिसके अंदर जो भी आपके प्रीवियस ईयर्स के अंदर लाइक एसएससी, आईएएस एंड आपके जो आरएसएसबी जो जेएन, राजस्थान जेएन या फिर जो अपना स्टेट लेवल जो जेएन के एग्जामिनेशन के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, उनकी जो अपन संपूर्ण व्याख्या सहित यानी कि उनका एक्सप्लेनेशन सहित अपन जो डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए रणथम्भौर क्लासेज के साथ में, और वीडियो जो भी आपको लेक्चर मिलता है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपने दोस्तों के पास में भेजिए, ताकि उनको भी आने वाले जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है तो उनके बारे में आ, पता लग सके कि किस टाइप के आपका क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए अपन स्टार्ट करते हैं। और अपना जो टॉपिक कंटिन्यू चल रहा था वो था अपना scales, ठीक है, scales. और scales आपको पता है कि क्या होता है scales. स्केल आपका होता है कि आपकी जो ड्राइंग शीट के ऊपर या मैप के ऊपर जो लेंथ होती है वो corresponding to the ground length आपका कितना है, तो उसी को रिप्रेजेंट करने के लिए जो अपन यूज करते हैं वो आपका होता है स्केल, ठीक है। तो ध्यान रखना इस चीज़ का, और इसके डेफिनेशन अपन लास्ट क्लास के अंदर अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो अपन ने दो scales पढ़ लिए थे, और एक था अपना प्लेन स्केल, एक था अपना diagonal scale. यानी कि फर्स्ट स्केल की अगर मैंने बात करी थी तो वो था अपना प्लेन स्केल, ठीक है, प्लेन स्केल, और दूसरा था अपना वो था diagonal scale, diagonal diagonal scale, ठीक है। दोनों scales की अपन ने बात करी थी और इनको किस तरीके से कंस्ट्रक्ट किया जाता है और किस तरीके से अपन इनके ऊपर रीडिंग्स पढ़ सकते हैं, रीडिंग्स मेजर कर सकते हैं, तो वो भी अपन ने लास्ट क्लास के अंदर डिस्कस किया था, ठीक है। अब बात करता हूं मैं आने वाली क्लासेज के अंदर, आने वाली क्लासेज के अंदर अपन जो है पहले scales को कंप्लीट करने के बाद में अपन लीनियर मेजरमेंट के अंदर आएंगे, उसके अंदर आपका चेन टेप, ठीक है, जो भी आपके यूज होते हैं इंस्ट्रूमेंट, तो उनकी बात करेंगे। उसके बाद में अपन एंगुलर मेजरमेंट के अंदर कंपास, यानी कि अपन जो step by step, step by step या सब टॉपिक वाइज अपन जो सारा सब्जेक्ट कवर करने वाले हैं और बिल्कुल डिटेल से पढ़ेंगे, बिल्कुल डिटेल से पढ़ेंगे और आपको बिल्कुल भी लोड लेने की जरूरत नहीं है किसी भी एग्जामिनेशन के अंदर, चाहे आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम हो, चाहे आपका कंपटीशन एग्जाम हो, ठीक है, किसी भी तरीके के एग्जाम हो, तो यहाँ से क्वेश्चन आपका आएगा और इससे बाहर नहीं जाएगा, इतनी मैं गारंटी आपको देता हूँ। इतना डिटेल से मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। चलो <clears throat> बात करते हैं अपना जो थर्ड स्केल था। अगर थर्ड नंबर के स्केल की मैं बात करता हूं तो वो अपना होता है जिसको मैं बोलता हूं vernier scale, ठीक है, vernier scale. vernier scale की अगर अपन बात करते हैं, यानी कि अगर मैं vernier scale की बात करता हूं तो vernier scale मेरा क्या होता है उसकी अपन बात करेंगे। और चौथे नंबर पे मैंने जो बताया था आपको, और वो चौथा नंबर का स्केल कौन सा था अपना, स्केल ऑफ कोड, यानी कि स्केल ऑफ कोड, ठीक है। तो इसकी भी अपन बात करेंगे। वैसे जो है इसको जो ये स्केल होता है ये लेंथ के साथ साथ में, यानी कि अगर इसकी मैं बात बताऊं आपको तो ये क्या करता है कि स्केल अपना लेंथ के साथ साथ में एंगल भी मेजर कर देता है, जिस इसलिए इसको क्या है कि length scale of the chord कहा जाता है। अब बात करता हूं vernier scale की। अपन जो है आज पढ़ेंगे vernier scale कि vernier scale कौन कौन से होते हैं और vernier scales के टाइप क्या है, कैसे अपन vernier scales को रीड करते हैं, कैसे vernier scale कंस्ट्रक्ट होता है, कैसे vernier scale के और मेन स्केल की अपन जो रीडिंग नोट करते हैं, तो इस चीज की अपन चर्चा करेंगे। जो थर्ड जो मेरा है, यानी थर्ड अपन जो पढ़ेंगे वो अपना क्या हो जाएगा, वो अपना हो जाएगा vernier scale. Vernier scale, vernier scale की अगर अपन बात करते हैं, vernier scale की अगर अपन बात करते हैं, ठीक है, तो अगर मैं बात करता हूं vernier scale की, ठीक है, <laughs> vernier scale की अगर मैं बात करूंगा तो यहां से आपका जो vernier scale है, ठीक है, वर्नियर जो स्केल है वो क्या कहता है अपना कि जो स्केल, यानी कि आपने फिजिक्स के अंदर और आ, का जो सब्जेक्ट है अपने, तो उनके अंदर आपने vernier scale यूज किया होगा। तो vernier scale क्या है अपना, जैसे कि अगर मेरे को ये जो मार्कर है इसकी मेरे को मोटाई नापनी है, ठीक है, इसकी जो है कितनी थिकनेस है, अगर इसको मेरे को मेजर करना है तो उसके लिए मैं वर्नियर यूज करता हूँ, ठीक है, उसके लिए वर्नियर यूज करता हूँ। या अगर आपका कोई आ, ऐसा जो राउंड है या सर्कुलर शेप में ऐसा कोई आ, अपना जो क्यूब सॉरी मोल्ड है, तो मोल्ड का इंटरनल डायमीटर, मोल्ड का इंटरनल डायमीटर मेजर करने के लिए अपन क्या करते हैं, vernier scale का यूज करते हैं। तो vernier scale पहले तो आप देख लो कि दिखने में कैसा होता है। तो यहाँ से अगर मैं vernier scale की बात करता हूँ तो vernier scale आपका जो है दिखने में कुछ इस तरीके का होता है। एक मैं यहाँ पे छोटा सा एक डायग्राम बनाता हूँ, ठीक है, उसके बाद में अपन आगे देखते हैं कि आपका vernier scale किस तरीके का होता है और कैसे वर्क करता है, ठीक है। ये अपना कुछ इस तरीके का होता है और यहाँ से एक इसके अंदर इस डायग्राम को थोड़ा सा आप जो फेयर कर लेंगे अपन, और ये डायग्राम आपको हो जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। और ये अपना जो होता है वर्नियर, ठीक है, इसको अपन बोलते हैं वर्नियर। और ये आपका वर्नियर आपका इस तरीके का होता है, यानी कि ये आगे तक आपका है बढ़ता हुआ जा रहा है। और यहाँ पर, यहाँ पर जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो ये, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपका कंस्ट्रक्ट होता है और यहाँ से इसकी रीडिंग्स आ जाती है ऐसे यूँ करके, ठीक है। तो ये यहाँ से मैं इसको मिटा देता हूँ और इसी के नीचे, इसी के नीचे अपना जो एक और लगा रहता है ऐसे करके यहाँ तक, ठीक है, ये भी आपका इसके साथ में अटैच रहता है और ये आपका कुछ इस तरीके का शो होता है ऐसे, ठीक है। तो ये आपका एक वर्नियर होता है और वर्नियर क्या कहता है कि अपन को कि इसके अंदर आपके कुछ ऐसे डिविजन्स बने हुए रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको इस तरीके से डिविजन्स मिल जाएंगे, ठीक है, ध्यान देना, ठीक है। आ, ये आपके डिविजन्स होते हैं और एक डिविजन्स आपके किस पे होते हैं, एक डिविजन्स आपके होते हैं जो आपका नीचे, नीचे के साइड में जो स्केल दिया हुआ है, ये कौन सा है आपका, ये वर्नियर है, ये मेन स्केल, और ये यहाँ से लाइन गलत खींच दिया है ये, ठीक है, ये पूरा कंप्लीटली यहाँ तक आ जाएगा और ये अपना कुछ इस तरीके से आपके जो डिविजन्स होते हैं, ठीक है, आपके कुछ इस तरीके से डिविजन्स होते हैं, जैसे कि zero one two three four five ऐसे सो ऑन, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से आपके होते हैं और यहाँ पे जैसे जीरो वन टू थ्री, तो ऐसे ही आपकी मार्किंग होती है और इसको अपन बोलते हैं, इसको अपन क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अपन vernier scale. यानी कि ये जो होता है आपका, ये क्या होता है, इसको अपन बोलते हैं vernier scale, ठीक है। vernier scale की अगर मैं बात करता हूं तो अब vernier scale जो है इसकी अगर अपन बात करें कि vernier scale क्या होता है, कि vernier scale is a device, ये एक डिवाइस होती है for measuring the measuring the fractional part of one of the smallest division. जो आपका ये मेन स्केल के ऊपर जो पार्ट दिए हुए हैं इनकी भी फ्रैक्शनल वैल्यू आपका जो स्मॉलेस्ट डिवीजन के थ्रू अपन को कौन दिखाता है, वो दिखाता है अपन को vernier scale, ठीक है। वो अपन को कौन दिखाता है, vernier scale, ठीक है। तो smallest division of a graduated scale, तो यहां से आप लिख सकते हैं कि it is device, it is device, ठीक है, it is a device, it is a device for measuring, for measuring, ठीक है, measuring measuring the fractional value, the fractional, fractional value, fractional value, fractional value, uh, fractional value या फ्रैक्शनल पार्ट, फ्रैक्शनल पार्ट भी आप इसको लिख सकते हैं, fractional part of one of the smallest, fractional part of one of the fractional part one, one of the, one of, one of the, one of the smallest division of smallest divisions of graduated scale, ग्रेजुएटेड स्केल, ठीक है। ग्रेजुएटेड स्केल के ऊपर जो आपका एक जो वैल्यू दी हुई है उसका भी फ्रैक्शनल पार्ट अपन को ये बता देता है कि आपको, यानी कि अगर मैं बात करूं कि जैसे कि आपके जो आपका मेन स्केल है उसके ऊपर कुछ इस तरीके की आपको रीडिंग दी हुई है, जैसे कि ये हो गया जीरो वन टू, कुछ इस तरीके की आपको रीडिंग दी हुई है। तो ये क्या करता है अपन को वर्नियर क्या दिखाता है कि इसके भी पार्ट करके बता देता है कुछ ऐसे, ठीक है। इसके भी अपन को पार्ट करके दिखा देगा कि आपका जो एक जो ये डिवीजन होता है, अगर मेन स्केल पे ये आपका डिवीजन है तो इसके अंदर भी आपके जो इसके जैसे यहाँ पे दो है तो वहाँ पे तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको मतलब कि दिखा देता है और ये आगे जाके फर्दर इसको जो अपन क्लासीफाइड करते हैं, डिवाइड करते हैं कि आपका जो वर्नियर कितने टाइप का हो सकता है। ये एक आपका जो है ओवरऑल अगर वर्नियर की मैं बात करता हूं तो जनरल वर्नियर आपका कुछ इस तरीके का होता है, ठीक है। जनरल अगर जनरल वर्नियर की मैं बात करता हूं तो वो आपका कुछ इस तरीके का होता है। अब अपन बात करेंगे आगे, अगर मैं बात करता हूं, अगर मैं बात करता हूं कि अपना जो वर्नियर है तो इसका प्रिंसिपल क्या है और कौन से प्रिंसिपल पे ये वर्क करता है। तो प्रिंसिपल की अगर मैं बात करता हूं कि किस प्रिंसिपल पे ये वर्क करेगा, तो ये अपना ओनली जो अपना आई होती है यानी कि आंख जो होती है वो प्रिसाइजली प्रिसाइजली अपनी जो भी आपका, जैसे कि अगर मैं देखता हूं तो यहाँ से मेरे को एकदम से वहां पे नजर पड़ेगी जहां पे मेरी जो है मेन स्केल की और vernier scale की जो लाइन है, मेन स्केल और vernier scale का जो डिविजन्स है या जो आपका ये मार्किंग है या जिसको अपन बोलते हैं ये डिविजन्स जो आपका होता है, तो इसको अपन को देख सके तो ये अपने क्या होते हैं कि आई, जैसे कि मैं यहाँ से देख रहा हूँ तो मेरे को दिख रहा है कि ये लाइन है वो आपकी एग्जैक्ट कोइंसाइड कर रही है एक दूसरे को, ठीक है। तो यहीं से अपन को पता चल जाएगा कि मेन, जैसे कि अगर मेन रीडिंग की मैं बात करूँ तो आपका यहाँ पर ये हो जाएगी आपकी यानी कि पॉइंट फाइव, अगर ये एक सेंटीमीटर का अगर अपन इसको ले रहे हैं तो पॉइंट फाइव यानी कि आधा सेंटीमीटर प्लस आपका हो जाएगा ये आधा यहाँ से, ठीक है। अब मेरे को नहीं पता कि कितना आपका आगे जा रहा है तो मैं यहाँ से इसको जो वर्नियर पे रीडिंग पढ़ूंगा और मेरे को पता चल जाएगा कि मेरी ये रीडिंग्स कितनी आ रही है। ये आप जो है सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं, ठीक है, छोटी क्लासेस के अंदर की बातें हैं, छोटी क्लासेस के अंदर आपने इसको यूज किया होगा। और आपने जो है इलेवन ट्वेल्थ के अंदर जब अपन फिजिक्स पढ़ते थे तो वहाँ पे भी अपन जो वर्नियर का काफ़ी यूज करते थे। और अगर इंजीनियरिंग की मैं बात करूँ तो इंजीनियरिंग के अंदर अगर अपन बात करें तो अपन ने जहाँ पे भी किसी चीज़ का डायमीटर अगर मेजर करना है तो उसके लिए अपन ने क्या किया, उसी के लिए अपन जो वर्नियर का ही यूज़ किया है। या वायर का डायमीटर अगर अपन को निकालना है तो उसके लिए भी अपन वर्नियर का यूज़ करते हैं। कोई भी अपना वायर है, तार है, तो उसका डायमीटर मेजर करने के लिए किसका यूज़ करेंगे, vernier scale का यूज़ करेंगे। तो ये क्या होता है कि इसका प्रिंसिपल किस पे काम करता है, ये अपना जो है ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है। अगर प्रिंसिपल की मैं बात करता हूं तो प्रिंसिपल होता है कि it is work on the principle that I that I can precise without strain and with जो considerable precision when two graduation coincide coincide to form continuous straight line, यानी कि जो आपकी कंटिन्यूस स्ट्रेट लाइन जो आपका देता है तो उसी को कोइंसाइड अपने कहाँ पे कर रही है, बिना स्ट्रेन के, यानी कि बिना स्ट्रेन का मतलब होता है बिना किसी डिस्प्लेसमेंट के या बिना किसी विकृति के अगर वो आपको देता है तो उसी को अपन कहते हैं कि आपका ये vernier scale होता है। तो vernier scale आपका जो दो टाइप्स का हो सकता है वैसे, ठीक है, इसको अपन कह सकते हैं कि आपका जो दो टाइप्स का हो सकता है, कौन कौन सा, एक तो डायरेक्ट वर्नियर, एक होता है आपका retrograde vernier. लेकिन उससे पहले मैं बात करूंगा कि जो ये वर्नियर है इसके अंदर आपके अगर ये वर्नियर है तो ये आपके जो है इसको अगर क्लासिफिकेशन की मैं बात करूं या इसके डिविजन्स के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका फिर दो टाइप का हो सकता है। तो यहां से मैं बात करूंगा कि इसके अंदर एक तो होता है आपका सिंगल, सिंगल टाइप वर्नियर, ध्यान देना कि कौन कौन से single type vernier, single type vernier, और एक दूसरा होता है आपका वो होता है आपका double type, double type vernier, double type vernier. दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है, ये बेसिक इसका यह है, यानी कि अगर मैं बात करूं कि जो ग्रेजुएशन जो आपकी लिखी हुई है, जो वैल्यू जिसके ऊपर लिखी हुई रहती है, जो डिविजन्स आपके इसके ऊपर लिखे रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग अगर मैं बात करता हूं तो आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका सिंगल टाइप वर्नियर, एक होता है आपका डबल टाइप वर्नियर। अब देखते हैं कि सिंगल टाइप वर्नियर कैसा होता है। सिंगल टाइप वर्नियर में क्या होता है कि जो ग्रेजुएशन होती है, जो मेन स्केल की अगर मैं बात करता हूं मेन स्केल की, तो मेन स्केल की जो ग्रेजुएशन होती है वो आपकी क्या होती है, जो ये नंबर्स लिखे रहते हैं वो ओनली एक ही डायरेक्शन में लिखे रहते हैं। ध्यान देना, वो आपके अगर सिंगल टाइप वर्नियर की मैं बात करता हूं तो आपके जो ग्रेजुएशन होते हैं, it is the graduation of the main scale, main scale are numbered in one direction only, ठीक है, वन डायरेक्शन ओनली। तो इसके अंदर जो है नंबर ऑफ ग्रेजुएशन होंगे आपके, नंबर ऑफ ग्रेजुएशन की अगर मैं बात करूं, नंबर ऑफ ग्रेजुएशंस, ठीक है, ग्रेजुएशंस की अगर मैं बात करूं तो ये in one direction only, in one direction, one direction only, one direction only, यानी कि अगर सिंगल टाइप आपका वर्नियर है तो इसके अंदर जैसे कि अगर यहां से मैंने zero one two three four five six, तो ये आपका जो है एक ही डायरेक्शन में होगा, और vernier scale पे भी आपका ये zero one two three four five आपका जो है एक ही डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो ये होता है अपना सिंगल टाइप वर्नियर। अगर डबल टाइप वर्नियर की मैं बात करता हूं तो इसमें क्या होगा कि जो नंबर ऑफ ग्रेजुएशन है, नंबर ऑफ ग्रेजुएशन की अगर मैं बात करता हूं तो ये क्या होता है अपना, ये दोनों डायरेक्शन में होता है, यानी कि number of graduations in both direction, both direction, ठीक है, दोनों डायरेक्शन के अंदर आपके होंगे वर्नियर के ऊपर, ठीक है, वर्नियर के ऊपर, मेन की बात नहीं मैं नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, vernier scale की मैं बात कर रहा हूं। तो इसका ये तो हो जाएगा आपका मेन स्केल, ठीक है, ये हो जाएगा आपका मेन स्केल, और ये क्या होता है, ये आपका होता है vernier scale. तो इसके अंदर तो अपन देख रहे हैं कि आपका एक ही डायरेक्शन में आपका जो है नंबर ऑफ ग्रेजुएशन बढ़ते हुए जा रहे हैं। लेकिन अगर डबल टाइप आपका वर्नियर है तो उसमें क्या होगा, जैसे कि यहाँ पे जीरो होगा, उसके बाद में वन इधर की साइड में हो जाएगा, और यहाँ से हो जाएगा आपका वन टू, ठीक है, थ्री फोर फाइव, या इधर के साइड में आपको one two three four five, ठीक है। तो यानी कि कहने का मतलब यह है कि अगर आपका डबल टाइप वर्नियर है तो आपको दोनों साइड में, दोनों साइड में आपकी क्या होगी, उसकी रीडिंग्स मेन स्केल की तरफ आपकी जो बढ़ती घटती दिखाई आपको दे सकती है। तो वो हो जाएगा आपका double type vernier. And single type vernier की अगर अपन बात करें तो अपना जो नॉर्मल जो स्केल होता है तो अपना सिंगल टाइप वर्नियर ही होता है, ठीक है। ये तो बात हो गई इसके ग्रेजुएशन के अकॉर्डिंग मैंने बात करी है।
अब अगर मैं बात करता हूं, अगर मैं बात करता हूं कि जो इसका लीस्ट काउंट, लीस्ट काउंट की एक वैल्यू होती है, तो लीस्ट काउंट क्या होता है उसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे आगे। क्योंकि लीस्ट काउंट आपको पता है, लीस्ट काउंट क्या होता है, लीस्ट काउंट अपना होता है कि जो मेन स्केल के ऊपर आपका जो डिविजन्स है, मेन scales के ऊपर जो आपकी रीडिंग्स है उसका, और vernier scale के ऊपर आपकी जो डिविजन्स है, यानी कि अगर मैं बात करता हूं कि आपका जो है larger larger divisions larger divisions minus अगर मैं स्मॉलर डिविजन्स की मैं बात करता हूं तो आपका क्या होता है, वो लीस्ट काउंट होते हैं। दोनों का जो डिफरेंस होता है वो आपका क्या होता है, लीस्ट काउंट होता है। तो इसके बारे में अपन जो है आगे पढ़ेंगे कि लीस्ट काउंट अपना क्या होता है। तो यहां से मैं बात कर रहा हूं अभी ओनली वर्नियर्स के टाइप की। चलो ठीक है, लीस्ट काउंट देख ही लेते हैं पहले। इससे पहले लीस्ट काउंट, क्योंकि आपके जो दिमाग में कंफ्यूजन आ गया होगा कि लीस्ट काउंट क्या होता है, ठीक है, अपन ने यहाँ से इसको देख लेते हैं। तो मैं पहले लिख देता हूँ लीस्ट काउंट, लीस्ट काउंट, ठीक है, लीस्ट काउंट की अगर मैं बात करता हूं, जिसको मैं एलसी से लिखता हूं शॉर्ट में एलसी, ठीक है। लीस्ट काउंट मेरा क्या होता है कि ये जो होता है ये आपका क्या होता है कि जो मेन स्केल है, यानी कि divisions of the main scale और divisions of the vernier scale का जो डिफरेंस होता है उसी को मैं कहता हूं क्या, लीस्ट काउंट। यानी कह सकते हैं आप कि defined as the difference between smallest division, smallest division on main scales, small uh, smallest division on main scale and smallest division of the vernier scale। यानी कि अगर इसके मैं बात करता हूं तो ये क्या होता है आपका difference between difference between difference between smallest division smallest division division of smallest division of main scale main scale and smallest division of vernier scale। ध्यान देना, smallest division of division of vernier scale, vernier vernier scale, ठीक है, vernier scale. अब यहां से अगर मैं बात करता हूं कि जो ये एलसी होता है, अब अपन बात करते हैं कि क्या होता है कि आपका smallest division of the main scale, smallest division of the main scale को अगर मैं एस से डिनोट करता हूं, यानी कि एस स्केल, यानी एस से मैंने इसको डिनोट कर दिया है कि आपका मेन स्केल पे इसका लीस्ट काउंट है किसका, एक डिवीजन का। और आपका जो है किसके अंदर, vernier scale के ऊपर लीस्ट काउंट को अगर मैं वी से डिनोट करता हूं तो मेरा एल सी इक्वल टू हो जाता है एस माइनस we. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर हमने तो जो लीस्ट काउंट कुछ और ही पढ़ा है, लीस्ट काउंट अपन ने कुछ और ही पढ़ा था, और वो आपने क्या पढ़ा होगा, वो पढ़ा होगा L C is equal to, L C is equal to क्या पढ़ा होगा, S upon N, S upon N. कि सर हमने तो जो लीस्ट काउंट की वैल्यू ये पढ़ी है, लेकिन आपने तो पता नहीं क्या ही पढ़ा दिया है। लेकिन बेटा ये वैल्यू कहाँ से आएगी इसका भी अपन आगे बताएंगे कि ये least count S upon N कैसे निकल के आता है, जब अपन जो है इसकी कैलकुलेशन करेंगे कि कैसे आपका ये निकल के आता है लीस्ट काउंट, ठीक है। ये भी मैं बताऊंगा, ये और ये दोनों आपका वैसे सेम ही है, एस माइनस we, ठीक है, और ये भी आपका एस अपॉन एन, ठीक है। तो ये आपका सेम है, लेकिन थोड़ा आपको पता है कि यहाँ तो माइनस में दे रखा है, यहाँ पे फ्रैक्शनल वैल्यू है, तो कैसे आया, तो उसकी भी मैं बात करूंगा कि कैसे ये आया। फिलहाल आपको जो है ये नोट डाउन कर लेना है कि ये आपकी वैल्यू होती है लीस्ट काउंट की, ठीक है।
अब बात करते हैं कि जो आपका वर्नियर है, अब बात करता हूं मैं वर्नियर है तो इसको अपन जो है कितने टाइप से क्लासिफाइड कर सकते हैं। तो क्लासिफाइड करने के लिए आपको जो है क्लासिफाइड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको दो टाइप से अगर मैं क्लासिफाइड करता हूं, और इससे पहले जो है, ठीक है, इससे पहले आप जो है एक नोट डाल के लिखेंगे कि जो आपका नोट डाल के आप क्या लिखेंगे कि जो स्मॉलेस्ट डिवीजन होती है, स्मॉलेस्ट डिवीजन आपका मेन स्केल का और vernier scale का, मेन स्केल का और vernier scale का, तो उसके लिए आप जो है यानी कि वो मेन स्केल के ऊपर छोटा भी हो सकता है और vernier scale पे भी छोटा हो सकता है। तो एक चीज नोट डाल के आप यहाँ पे लिखेंगे, नोट डाल के आपको क्या लिखना है, लीस्ट काउंट के बाद में एक नोट डाल के एक चीज आपको लिख लेनी है, वो क्या है कि divisions on the vernier can be little, ठीक है, can be little smaller than the main scale और a little larger than the larger than the main scale, यानी मेन स्केल से छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है। तो नोट डाल के आप एक चीज लिखेंगे नोट, ठीक है, पूछी गई है ये चीज आपको कि कई बार आपको जो है क्वेश्चन के अंदर दिया जाता है कि which statement are the correct और इनकरेक्ट, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, उसके अंदर अपन को ये चीज पता होनी चाहिए। तो अगर मैं बात करता हूं कि आपका नोट डाल के मैंने क्या लिखा है, divisions on the vernier can be little, divisions on the vernier, ध्यान देना, divisions divisions on the vernier, vernier divisions on the divisions on the vernier can be, vernier can be smaller, smaller can be smaller, can be smaller या लिटिल स्मॉलर, इसके आगे एक वर्ड और लगा देना लिटिल स्मॉलर, ठीक है, लिटिल स्मॉलर ये वर्ड भी दिया हुआ मिल सकता है, little smaller, little smaller than the main scale, than the than the main scale, main scale, than the main scale और अ लिटिल, और a little larger than main scale, और the little, the little larger the main scale, the main scale. समझ में आया होगा आपके कि क्या कहना चाह रहा मेन स्केल, यानी कि जो आपका वर्नियर्स के ऊपर, वर्नियर्स के ऊपर जो आपके डिविजन्स होते हैं वो आपका little smaller than the main scale भी हो सकता है और मेन स्केल के लिटिल जो स्मॉलर जो आपका डिवीजन है उससे बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ से नोट डाल के लिख सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ टाइप्स ऑफ वर्नियर की। टाइप्स ऑफ वर्नियर की अगर अपन बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ वर्नियर, ठीक है, टाइप्स ऑफ वर्नियर जो अपना कितने टाइप से इसको क्लासिफाइड किया मैंने, इसको टू टाइप से क्लासिफाइड किया, टू टाइप्स, ठीक है, टू टाइप्स होते हैं। और वो दोनों टाइप्स कौन कौन से हैं, एक मैंने लिख दिया है यहाँ पे, एक मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि एक तो होता है आपका क्या, डायरेक्ट वर्नियर, डायरेक्ट वर्नियर, ठीक है, डायरेक्ट वर्नियर, और दूसरा आपका होता है जिसको मैं बोलता हूँ retrograde vernier, retrograde वर्नियर, ठीक है, retrograde vernier. इसके अगर अपन मैं बात करता हूं कि डायरेक्ट वर्नियर और आपका जो retrograde vernier क्या होता है, retrograde vernier, ठीक है, retrograde vernier दो टाइप के ये होते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे डायरेक्ट वर्नियर की। तो यहाँ पे आप हेडिंग डालेंगे डायरेक्ट वर्नियर, और डायरेक्ट वर्नियर क्या होता है उसकी मैं बात करता हूँ, ठीक है। तो अपन बात करेंगे डायरेक्ट वर्नियर की, और इसको भी मैं मिटा देता हूँ, ये अपना जो वैसे जनरल स्केल है, और आगे अपन बात करेंगे डायरेक्ट वर्नियर की। तो इसके अंदर दो तीन पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं और वही पॉइंट एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। और आपका रिसेंट जो एग्जाम हुआ था उसके अंदर भी एग्जामिनेशन में ऐसा ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन पूछा गया था। तो मैं फर्स्ट टाइप आपका लिखता हूँ डायरेक्ट वर्नियर, डायरेक्ट वर्नियर, ठीक है। डायरेक्ट वर्नियर की मैं बात करता हूँ तो अपना क्या होता है कि डायरेक्ट वर्नियर इसके अंदर होता क्या है, बेसिकली ध्यान देना कि इसके अंदर मेन चीज होती क्या है डायरेक्ट वर्नियर के अंदर। तो यहां से आप लिखेंगे कि in direct vernier smallest division of the main scale, ध्यान देना smallest division of the main scale is less than या स्मॉलर देन the small जो है small division of the vernier scale होता है। ध्यान देना इस चीज को, दोबारा से मैं बोलता हूं, ठीक है, कि आपका जो इनडायरेक्ट वर्नियर, जो इनडायरेक्ट वर्नियर यानी डायरेक्ट वर्नियर के अंदर indirect vernier smallest division of the vernier scale, मैंने पहले बोला था मेन स्केल तो मैंने स्मॉलर बोल दिया था, अब मैं लार्जर बोल दूंगा, ठीक है। तो आपका क्या होता है कि indirect vernier smallest division, smallest division on vernier, on vernier is shorter than the smallest division of the main scale, of the main scale। ध्यान देना, दोबारा से मैं लिख देता हूं कि आपका इनडायरेक्ट वर्नियर लिख लेना आप, इनडायरेक्ट वर्नियर क्या होता है इसके अंदर, ठीक है, इनडायरेक्ट वर्नियर फर्स्ट पॉइंट डाल के लिख लेना इसको, ये एरो लगा लेना। Indirect vernier the smallest, the smallest division of, division of vernier scale, vernier scale जिसको मैं किससे लिखता हूं, वी से, is shorter than, ध्यान देना, shorter than, shorter than the, shorter than the smallest division of, smallest division of main scale, of main scale, main scale, समझ में आया, मेन स्केल, ठीक है। तो और मेन स्केल का स्मॉलेस्ट डिवीजन को मैं लिखता हूं किससे, एस से, ठीक है, एस से मैं इसको लिखता हूं। तो यहां से मेरे को एक चीज समझ में आ रही है कि जो आपका वर्नियर होगा, जो आपका वर्नियर है उसके ऊपर अगर आपका जो है टेन, यानी कि अगर मैं बात करता हूं कि in direct vernier the smallest division of vernier scale is shorter than the smallest division of the main scale. तो इसको समझने की कोशिश करना कि जो आपका डायरेक्ट वर्नियर होता है, डायरेक्ट वर्नियर होता है तो उसके अंदर अगर आपके ten division, ten divisions ऑन वर्नियर अगर है, वर्नियर अगर है तो वो मेन स्केल पे कितना शो करेगा, nine division, nine divisions on main scale, main scale, ठीक है, मेन स्केल। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जैसे अपन लिखा है कि डायरेक्ट वर्नियर के अंदर जो smallest division of the vernier scale is shorter than, shorter than the smallest division of the main scale, of the main scale, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई हो कि अपना ten division on the vernier क्या शो करेगा, nine division of the main scale की मैं यहाँ पे बात करता हूं। अब जो है अगर इसको मैं लिखें, अगर इसको लिखते हैं तो आगे एक, एक एरो लगा के एक और इसके अंदर लिख देना कि it extend in the same direction of the main scale, same direction of that of main scale. तो ये अगर आपका वर्नियर होगा तो इसकी जो वैल्यू है आपकी एक्सटेंड होगी, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है zero one two three four five six seven, ठीक है। तो आपकी जो vernier scale की रीडिंग है वो भी आपकी यहाँ से one two three four five ऐसे आपकी जो इसी सेम डायरेक्शन के अंदर आपकी एक्सटेंड होती रहेगी। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि it extend, extend E X T E N D, extend, it extend, uh, is it extend, uh, it extends in the same direction, same direction, same direction that of, that of main scale, main scale. तो मेन स्केल का जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन के अंदर आप किसकी वैल्यू क्या होगी, आपकी इंक्रीज होती हुई आपको नजर आएगी। यानी कि zero one two three four five अगर आपका मेन स्केल पे है तो इसके अंदर भी zero one two three four five आपका जो मेन स्केल पे दिखाई देगा। तीसरा आपके अंदर इसको लिखेंगे कि it is constructed such that, ठीक है, तीसरा पॉइंट आप इसके अंदर लिखेंगे it is, और फिर मैं बताऊंगा आपको कि इसका लीस्ट काउंट कैसे निकाला जाता है। तो यहां से अब अपन बात करते हैं कि ये जो आपकी जो वैल्यू है, तो यहां से आप लिखेंगे it is constructed, तीसरा एरो लगा के आप लिखेंगे it is constructed, constructed such, such as, such as n minus one, ठीक है, एन माइनस वन ध्यान देना, और एन क्या है, total numbers of, total numbers of division in main scale और vernier scale, दोनों में से किसी पे भी आपका हो सकता है। तो n minus one divisions on the, divisions on the main scale, main scale, ध्यान देना है। देखो यहाँ पे अपना क्या था, अगर टेन, जैसे मैंने आपको लिखाया था कि ten divisions on the vernier scale अगर आपका होता है तो नाइन डिविजन्स आपका किस पे होगा, मेन स्केल पे होगा। तो वही चीज मैंने लिखी है कि it is constructed such as n minus one, अगर टोटल नंबर ऑफ डिविजन्स यानी कि अगर वर्नियर पे आपका टेन है तो आपका जो मेन स्केल पे क्या होगा, नाइन होगा। मेन स्केल पे क्या होगा आपका नाइन, टेन में से एक कम हो जाएगा, तो मेन स्केल पे आपका कितना होगा, नाइन होगा। तो यही से आपका यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगता है कि आपको मेन स्केल, मेन स्केल और vernier scale के अंदर जो मेन स्केल और vernier scale का डिफरेंस क्या होता है। तो ये क्या होगा अपना, divisions on the main scale are equal to the, Scale are equal to equal to the equal equal to the equal to the equal to the length of n division of vernier, equal to the length of length of equal distance या equidistance of length of length of n division of the n division of the vernier scale, vernier scale। समझ में आया? ये समझ में आपको इस तरीके से आएगा कि जितना ये n minus one आपका मेन स्केल पे शो करेगा उतनी ही लेंथ आपका जो है ये n divisions जो आपके n divisions है वो किस पे, वर्नियर पे शो करेंगे। ये चीज आपको समझनी है और यही चीज यहां से समझने की है कि मेन स्केल और वर्नियर स्केल में क्या फर्क है। ठीक है, कि आपका जो n minus one यानी डायरेक्ट वर्नियर की मैं बात कर रहा हूं, अभी retrograde vernier पे आएंगे तो थोड़ा सा और कॉन्सेप्शनल हो जाएगा। ठीक है, तो अभी आपको जो सीधा समझना है कि अगर यानी कि अगर ये डायरेक्ट वर्नियर की मैं बात कर रहा हूं, retrograde vernier में जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वो क्या हो जाएगा कि अगर आपका वर्नियर स्केल के ऊपर, मेन स्केल के ऊपर अगर आपका n minus division है, सीधा मैंने आपको बताया था कि अगर 10 डिवीजन आपका वर्नियर पे है तो आपका क्या मेन स्केल पे 9 रह जाएगा, यानी कि n minus one हो जाएगा। और ये 9 डिवीजन जो आपका है वो लेंथ कितनी दिखाएगा, वो लेंथ इतनी ही दिखाएगा 10 डिवीजन के बराबर, 10 डिवीजन के बराबर। यही कॉन्सेप्ट आपको समझना है कि अगर मान लो कि मेरी ये लेंथ है, ये मेरी लेंथ है, तो ये n division अगर मेन स्केल पे है, ठीक है, एन, एन डिवीजन अगर आपके मेन स्केल पे है, सॉरी vernier scale पे, तो ये आपका क्या हो जाएगा n minus one किस पे हो जाएगा, मेन स्केल पे होगा। तो यही आपके लेंथ तो बराबर होगी, लेकिन उसके अंदर डिवीजन आपका एक कम हो गया, और वो एक कम डिवीजन होने की वजह से अपनी फ्रैक्शनल वैल्यू आ जाएगी। क्योंकि आपको पता है कि एक तो यानी कि टेन, अगर आपको कोई चीज है जो 10 मीटर की अगर आपको दिखाई दे रही है, ऐसा अपन समझते हैं एग्जांपल से कि 10 डिवीजन्स का मतलब है कि 10 मीटर की आपकी हो रही है, तो उसी लेंथ को अगर आपका वर्ण जो मेन स्केल है वो 9 डिवीजन्स की यानी 9 मीटर के अंदर नाप रहा है, तो अपन को पता है कि उसका जो लिस्ट काउंट कितना जाएगा टेन अपॉन नाइन। तो अपना वो जो लिस्ट काउंट निकल के आ जाएगी कि हाँ मैं इसका एक छोटा पार्ट मेरे को पता चल सकता है। तो इससे आप जो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो यहाँ से आप देखेंगे कि अगर मेरा, अगर मेरी जो है, अगर मेरी जो वैल्यू है, ठीक है, मेरी जो वैल्यू है वो आपकी एस, एक तो जाएगी आपकी मेन स्केल पे एस वैल्यू, ठीक है, जिसको अपन बोलते हैं divisions of the main scale, एक हो जाएगी आपकी वी जिसको अपन बोलते हैं divisions on the, on the vernier scale, और एक हो जाता है आपका एन यानी total number of divisions on the vernier scale. तो इसकी अगर मैं बात करता हूं तो यहां से आप लिखेंगे कि let us suppose आपका S, S is equal to क्या हो जाएगा आपका, S is equal to value of one smallest division, value of, value of one smallest division, one smallest division on main scale, ठीक है, मेन स्केल। और वी क्या हो जाएगी आपकी value of one smallest division, one smallest division, division on, division on किसके ऊपर, vernier scale के ऊपर, vernier scale पे, ठीक है। ध्यान देना इस चीज को और समझना। और एन क्या हो जाएगी आपकी नंबर ऑफ डिविजन्स या टोटल नंबर ऑफ डिविजन्स आप लिख सकते हैं, टोटल नंबर ऑफ डिविजन्स या number of divisions, total number of divisions, divisions on vernier scale, on vernier scale, ठीक है। ऑन vernier scale की अगर मैं बात करता हूं तो आपको पता है कि ये नंबर ऑफ आ गया, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ, और ये हो गया आपका एक स्मॉलेस्ट डिवीजन। अगर मैं कहता हूं कि n into V, n into V अगर आपका यानी कि total number of divisions on किसके ऊपर आपका वर्नियर के ऊपर कितने आ जाएंगे, ये किसके बराबर होंगे, ये आपका बराबर होगा किसके बराबर है, n minus one into N के बराबर, बताओ, sorry n minus one into S के बराबर, ठीक है, एस के बराबर। क्यों होगा, क्योंकि ये अगर total n number of divisions on the vernier था तो अपना क्या था, अपना मेन स्केल के ऊपर एक कम था, वर्नियर स्केल मेन स्केल पे अपना क्या था, एक कम था। तो वो एक कम होने की वजह से यानी कि यहां तो मैंने लिख दिया एन इंटू we और इसको बराबर रख दिया मैंने n minus one, n minus one into S, यानी कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दोनों बराबर है। मैं ऐसा कहता हूं कि दोनों डिस्टेंस बराबर है और ये अपना क्या कहता है, डायरेक्ट वर्नियर का प्रिंसिपल कहता है, और डायरेक्ट वर्नियर जो है इसी थ्योरी पे आपका जो वर्क करता है। तो यहां से मैं कह सकता हूं कि मेरा जो लीस्ट काउंट होता है वो क्या होता है, एस माइनस we होता है, होता कि नहीं होता। तो एस, एस अपना क्या है, ये वाला है, और वी अपना जो है ये वाला। तो यहां से अगर मैं कह देता हूं, अगर मैं कहता हूं कि मेरी जो है वी की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहां से अगर मैं वी की वैल्यू निकालता हूं तो वी क्या हो जाएगा मेरा n minus one into S divide by N. बताओ हुआ कि नहीं हुआ, बताओ हुआ कि नहीं हुआ, बिल्कुल हुआ। एन वाली वैल्यू मैंने नीचे रख दी है। तो मेरा क्या हो जाएगा, अगर मैं एस माइनस we करता हूं तो एस की मेरे को पता है कि एस की वैल्यू क्या होगी, एस क्या होगा मेरा, तो एस की वैल्यू तो मेरी एस हो जाएगी, एस माइनस और वी की वैल्यू मैं यहाँ पर रख देता हूँ n minus one into S divide by N, ठीक है। ये मैंने जब वैल्यू रख दी है एल सी लीस्ट काउंट, ठीक है, लीस्ट काउंट के लिए, तो जब इसको मैं सॉर्ट आउट करूंगा तो यहां से मेरी क्या वैल्यू निकल के आएगी, ये मेरा आ जाएगा एस अपॉन एन। क्या आ जाएगा मेरा, एस अपॉन एन। जब इसको सोल्व करेंगे अपन तो आगे मेरा क्या निकल के आ जाएगा, एस अपॉन एन। तो यहां से मेरे को एक चीज पता चलती है कि मेरा जो लीस्ट काउंट है वो एस अपॉन एन होता है, जो अपन ने अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात करी थी कि जो एस माइनस जो है वी है, एस माइनस जो वी है यानी कि smallest division on the main scale minus vernier scale का स्मॉलेस्ट डिवीजन का जो डिफरेंस होता है वो अपना क्या होता है, लीस्ट काउंट होता है। तो लीस्ट काउंट अपन ने यहाँ से कैसे फाइंड आउट किया, इस तरीके से फाइंड आउट किया कि n into V is equal to n minus one S के बराबर होता है। तो अगर मैं वी की वैल्यू यहाँ पर रख देता हूँ तो मेरा निकल के आ जाता है least count S upon N. बताओ ये चीज समझ में आई कि नहीं, बिल्कुल आ गई होगी। आगे चलते हैं। आगे अगर मैं बात करता हूँ कि अपना टेन डिविजन्स, जैसे मैंने बात करी थी कि ten divisions on the vernier is equal to nine divisions on the main scale अपन बात करें तो, तो लीस्ट काउंट आपको पता चल गया होगा कि लीस्ट काउंट क्या होता है, ये आपका one least count is one main scale divisions divided by the total number of the total number of the divisions on the vernier scale, ये आपका लीस्ट काउंट होता है। ठीक है, तो यहां से आप लीस्ट काउंट की एक और डेफिनेशन लिख सकते हैं कि least count is one of the one of the value of one of the value of या one of the value of smallest division on the main scale divided by the total number of total number of किसका total number of divisions on vernier scale. ये आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, अब बात करते हैं अपन आगे, अपना नेक्स्ट टाइप स्केल कौन सा है, वो है अपना क्या, कौन सा, retrograde vernier की मैं यहाँ पे बात करूंगा। retrograde vernier की अपन यहाँ पे बात करते हैं। ठीक है, चलो अब अगर मैं बात करता हूँ रेट्रोग्रेड, इसके इससे रिलेटेड जो लिस्ट काउंट निकालने के लिए मैं आपको जो अपन जो आगे क्लास में बात करेंगे किस तरीके से लिस्ट काउंट निकाला जाता है, उसके ऊपर एक आध न्यूमेरिकल अपन जो है ले लेंगे कि न्यूमेरिकल से अपन लिस्ट काउंट कैसे फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, अगर आपको कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन में दे दिया जाता है, स्केल बना हुआ दे दिया जाता है और वो स्केल कैसा बना हुआ दिया हुआ होता है, तो उसके अगर अपन मैं बात करता हूँ कि स्केल आपको कुछ इस तरीके का बना दिया है, सपोज that scale आपका बनाया हुआ है इस तरीके का, सॉरी इसको जो है मैं नीचे छोटा कर देता हूँ थोड़ा, और यहाँ से अपन देखते हैं, देखिए लिस्ट काउंट कैसे निकलता है। तो ये मेरा कोई स्केल है और ये बना हुआ है, ये स्केल अपना बना हुआ है और इसके ऊपर एक वर्नियर बना हुआ है। ठीक है, वर्नियर बना हुआ है। तो मेन स्केल पे कुछ इस तरीके से रीडिंग है, आप लोग जो है इसको अच्छे से बना लेना। ठीक है, मैं बिल्कुल आ, कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से बनाने की। तो ये मेरा जो वैल्यू है तो यहाँ पे लिखी हुई है कि जैसे कि यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, कुछ इस तरीके से आपकी वैल्यू दी हुई है। और और आपका क्या दिया हुआ है, तो ये इसको लाइन जो है मैं इनको बड़ी कर देता हूँ जहाँ पे आपकी वैल्यू लिखी हुई है, और इन लाइंस को मैं क्या कर देता हूँ, बड़ी कर देता हूँ। और आपके ऊपर कुछ वैल्यू दी हुई है, वो आपका क्या है, जीरो से लेके वन तक। ठीक है, जीरो से लेके वन तक, जीरो से लेके वन तक अगर मैं मान लेता हूं कि जीरो से लेके वन तक मैंने कुछ वैल्यू दी हुई है, तो मेरा ये जो लेंथ है वो कितनी रिप्रेजेंट कर रहा है, ये जो स्केल आपको दिया हुआ है वो कितनी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है, ये मेरे को पता लगाना है। तो मेरे को पता है कि जहां पे मेरा वर्नियर का जीरो होगा वही मेरी रीडिंग होगी, वही मेरी रीडिंग होगी, होगी कि नहीं होगी। तो मेरे को पता है कि मेरा जीरो कहीं आई, कहीं यहाँ पे लाई कर रहा है। ध्यान देना, पॉइंट के ऊपर ध्यान देना आप कि कहाँ पे लाई कर रहा है। तो मेरा क्या हो जाएगा, देखो थर्टीन यानी ट्वेल्व के बाद में थर्टीन, थर्टीन के बाद में thirty point one, thirty point two, thirty point three, thirty point four and thirty point five, thirty point six, thirty point seven, thirty point eight तो मेरा पूरा आ गया, थर्टी पॉइंट एट तो मेरा पूरा आ गया है। लेकिन ये जो है आपका थोड़ा सा आगे की साइड में, थोड़ा सा आगे आपका जो मैच हो रहा है, लेकिन मेरे को नहीं पता है कितना मैच हो रहा है। तो अब यहां तक तो मेरा क्या किया, मैंने मेन स्केल पे रीडिंग पढ़ ली, ठीक है, मेन स्केल पे मैंने रीडिंग पढ़ ली। अब मैं क्या करूंगा, vernier scale पे देखूंगा कि vernier scale पे कितना आ रहा है। तो जीरो, जीरो के बाद में, जीरो के बाद में जो लाइन मेन स्केल के साथ में एग्जैक्ट कोइंसाइड हो रही है वही आपकी वर्नियर की वैल्यू होगी। ये चीज आपको ध्यान देना है कि जो लाइन एग्जैक्ट कोइंसाइड हो रही होगी किसके साथ में, मेन स्केल के साथ में, वही आपकी वर्नियर पे वैल्यू होगी। तो अपन देखते हैं, देखो ये लाइन भी कोइंसाइड नहीं हो रही, ये नहीं हो रही, ये नहीं हो रही, ये नहीं हो रही, ये नहीं हो रही, और मेरे को लग रहा है ये भी नहीं हो रही, लेकिन ये लाइन मेरी लगभग लगभग एग्जैक्ट कोइंसाइड हो रही है। ध्यान देना, ये लाइन जो मेरी एग्जैक्ट कोइंसाइड हो रही है, तो मैं इसी को क्या करूंगा, वर्नियर की वैल्यू मानूंगा, और वर्नियर की वैल्यू मेरी कितनी हो जाएगी, जीरो के बाद में one two three four five six, यानी कि कितनी होगी मेरी जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। कितना हो गया, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, क्योंकि ये एक डिवीजन का टेंथ पार्ट है, एक डिवीजन का टेंथ पार्ट है, तो ये आपका जीरो से लेके वन तक शो कर रहा है, एक डिवीजन का टेंथ पार्ट। यानी कि अगर आपका मेन स्केल पे वन है तो आपका वर्नियर पे कितना होगा, टेन हो जाएगा, टेंथ पार्ट है, ध्यान रखना इस चीज का। तो ये आपका जीरो पॉइंट जीरो सिक्स हो जाएगा। जब मैं इसके अंदर ऐड करूंगा तो मेरा कितना जाएगा, जीरो पॉइंट आठ और आपका कितना हो जाएगा, तेरह पॉइंट जीरो एट, तेरह पॉइंट एट को मैं कर देता हूँ जीरो पॉइंट जीरो सिक्स से, तो ये कितना हो जाएगा सिक्स और एट, ठीक है, ये हो जाएगा आपका thirteen point eight six, thirteen point eight six metre centimetre M M, जो भी आपका यूनिट दिया हुआ तो उसके अंदर आपकी वैल्यू हो जाएगी। जैसे कि मैं मीटर में नाप रहा हूँ तो मेरा ये मीटर के अंदर हो जाएगा। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कैसे ये वर्क करता है। अब बात करते हैं अपन सेकंड टाइप अपना जो वर्नियर होता है उसकी बात करते हैं, जो होता है आपका retrograde vernier, जो होता है अपना retrograde vernier. तो दूसरा आपका टाइप का क्या है, retrograde vernier. तो मैं यहाँ लिख देता हूं retrograde ग्रेड वर्नियर, ठीक है, retrograde vernier. और इससे बहुत सारे क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। मैं आपको फिर बता रहा हूं कि जैसे अपना टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा तो अपन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की एक सीरीज लेके आएंगे जिसके अंदर आपके प्रीवियस ईयर्स के अंदर पूछे गए और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं स्केल से और आपका जो है fundamentals and classification of survey से, तो उसकी अपन बात कर लेंगे। तो अगर retrograde vernier की मैं बात करता हूं तो वही आपका क्या हो जाता है, in retrograde vernier smallest division, smallest division on vernier. ध्यान देना इसके अंदर क्या हो जाएगा कि smallest division, smallest division, divisions, division of vernier, ठीक है, उसके अंदर आपका क्या था, मेन स्केल की अपन बात कर रहे थे, तो मेन स्केल का जो वर्नियर, मेन स्केल पे आपकी रीडिंग क्या होगी, एक कम होगी। ठीक है, इसके अंदर जस्ट उल्टा है कि in retrograde vernier divisions of the vernier, और डिविजन्स ऑफ द वर्नियर को मैं वी से डिनोट करता हूं, डिवीजन ऑफ द वर्नियर जिसको मैं वी से डिनोट करता हूं, V is larger than, is is larger than, larger than the, larger than the smallest division on the main scale, larger than smallest divisions on main scale, main scale. ठीक है, समझ में आया कुछ कि ये क्या कहना चाह रहा है कि आपकी जो वर्नियर के ऊपर, वर्नियर के ऊपर जो रीडिंग्स होगी आपकी वो जो स्मॉलर होगी। ठीक है, smallest division of the vernier in vernier is larger than the smallest division of the main scale. जहां पे अपन ने n माइनस वन किया था किसके ऊपर, आपका मेन स्केल पे, यहाँ पे n माइनस वन किसके ऊपर हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा। यानी कि अगर मैं बात करता हूं कि n plus one on the main scale, ये मेन स्केल पे अगर आपका होता है तो आपका n किस पे होगा, n आपका होगा वर्नियर पे, n किस पे होगा, वर्नियर पे, यानी कि मेन स्केल पे एक रीडिंग आपकी ज्यादा होगी। यही कॉन्सेप्ट आपको समझना है और स्केल के अंदर यही कॉन्सेप्ट अपन को समझना होता है। तो यहां से आप लिख सकते हैं, लिखो क्या कि, और इसकी दूसरी बात, दूसरी बात क्या होगा, दूसरी बात क्या है कि इट एक्सटेंड, ये आपको बहुत डायरेक्शन में इसकी रीडिंग एक्सटेंड होती है। जैसे कि अपन उसको सेम डायरेक्शन में बोला था कि सेम डायरेक्शन में आपका एक्सटेंड होता है, लेकिन इसकी रीडिंग आपकी बहुत डायरेक्शन के अंदर एक्सटेंड होती है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप कि it extend in the opposite direction of that of main scale, it extend, it extend, T E N D, extends the opposite direction, opposite direction of main scale. ठीक है, मेन स्केल बहुत डायरेक्शन नहीं, opposite direction of the main scale, यानी कि उसकी जो डायरेक्शन होगी आपके उसके अपोजिट डायरेक्शन में ये क्या करता है, जो है आपका बढ़ता हो जाता है। कैसे, जैसे कि अगर मैं बताता हूँ, ये आपका कोई मेन स्केल है, ठीक है, ये आपका क्या है, सॉरी, ये आपका जो क्या है, ये आपका मेन स्केल है इस तरीके का, ठीक है, बढ़ता हुआ जा रहा है। तो इसके ऊपर कुछ रीडिंग्स आपको देखने को मिलेगी इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से ध्यान से समझना, ये रीडिंग्स आपको देखने को मिल सकती है। अब ये क्या होगा, जैसे कि यहाँ पे अगर ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, आगे सेवनटीन, कुछ इस तरीके से अगर आपका बढ़ता हुआ जा रहा है तो आपका जो इसके ऊपर जो वर्नियर लगा हुआ रहेगा, तो वर्नियर की रीडिंग आपकी जो है, अगर मैं बात करता हूं कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये तो इसके ऊपर क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ेगी, यानी कि यहाँ पे आपका जीरो होगा, वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से आपकी अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ेगी। अगर आपका मेन स्केल इधर के साइड, मतलब क्या आपका जो है लेफ्ट टू राइट अगर एक्सटेंड हो रहा है तो ये आपका राइट टू लेफ्ट एक्सटेंड होगा। बस यही इसके अंदर डिफरेंस है, ठीक है, यही अपना इसके अंदर क्या है, डिफरेंस है। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं कि in this case, in this case आपका क्या होगा, n plus one, n plus one divisions on the main scale is equal to the equal to the n divisions of the vernier scale. तो यहाँ से आप लिख सकते हैं कि n plus one divisions of the main scales are equal to the length of the length of the n divisions of the vernier scale. ठीक है, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं, ये आपने बना लिया होगा, तो यहाँ से लिख सकते हैं कि n plus one divisions, n plus one divisions on the main scale, main scales is equal equal to the length of length of length of n divisions, n divisions of vernier scale, vernier scale. देखो कैसे कि अगर n plus one, मगर मैं मानता हूं कि मेरा जो है वही आपका s, जो s number of divisions, यानी कि s की अगर मैं बात करता हूं, s आपका क्या है, s आपका जो है smallest division, smallest division on main scale, ठीक है, अपन ने लिखा था मेन स्केल। और आपका v क्या है, v आपका smallest division, smallest division on vernier, ठीक है, ये आपका वर्नियर पे था। और अपन ने क्या लिखा था, एक लिखा था n, n is equal to क्या था आपका number of, number of divisions, ठीक है, number of divisions on vernier scale, vernier scale. ये चीज अपन ने जो है लिखी थी, ये चीज अपन ने लिखी थी। तो यहां से आपका लीस्ट काउंट कैसे निकल के आता है वो जरा अपन देखते हैं। ये चीज आपने नोट डाउन कर लिया होगा और इसको जो मैं रब कर देता हूं, मिटा देता हूं। और यहां से आगे अगर बात करते हैं अपन, तो अपन को पता है कि क्या होता है मेरा n into V, n into V किसके बराबर होगा, n plus one into S के बराबर होगा कि नहीं होगा। पहले अपन ने क्या किया था, n plus, sorry, n plus one, n plus one into S के बराबर। पहले क्या था अपना n into V, n into V is equal to अपना क्या था, n into V is equal to अपना क्या था, ये बराबर था n minus one into S के बराबर। तो यहां से अगर मैं बात करता हूं तो v की जो वैल्यू है, v की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी आपकी, हो जाएगी n plus one S upon n, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी। अब यहां से अपन को एक चीज पता चल रही है कि जब अपन ने डायरेक्ट वर्नियर की बात करी थी तो वहां पे अपना क्या था, डायरेक्ट वर्नियर के, वर्नियर के अंदर अपना क्या था कि अपना जो n divisions of the main scale, यानी कि vernier scale के ऊपर रीडिंग कम थी और जो आपके vernier scale के ऊपर आपकी क्या थी, रीडिंग्स कम थी, और इस आ, जो आपका मेन स्केल था उसके ऊपर रीडिंग ज्यादा थी। यहाँ पे आपका जस्ट उल्टा है, तो आपका लीस्ट काउंट इसका क्या हो जाएगा, अगर लीस्ट काउंट की मैं बात करता हूँ तो आपका v minus S हो जाएगा, v minus S हो जाएगा, ठीक है। तो v minus S अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ तो मेरा v की वैल्यू क्या आती है, n plus one का s divide by n is equal to किसके बराबर, सॉरी यहाँ पे जो है मैं रख देता हूँ, v की वैल्यू मैंने रख दी है, is minus S के बराबर अगर मैं रखता हूँ तो यहाँ से मेरा जो लीस्ट काउंट निकल के आता है, अगर लीस्ट काउंट यानी कि अगर यही वैल्यू यहाँ से आप जो है इसको यहाँ उठा के रख सकते हैं तो ये मेरा क्या हो जाएगा, L C is equal to V की वैल्यू मैंने रख दी है n plus one into S divide by N और लिस्ट काउंट, ठीक है, माइनस एस, माइनस एस मैंने कर दिया, तो यहां से मेरा लिस्ट काउंट क्या निकल के आ जाएगा, एस अपॉन एन। बताओ ये चीज समझ में आई कि नहीं, बताओ ये चीज समझ में आई कि नहीं। बिल्कुल सिंपल सा है। वहां पे भी अपना जो लीस्ट काउंट एस पर एस अपॉन एन निकल के आया था और यहाँ पर भी अपना least count S upon N ही निकल के आया है। तो ये कॉन्सेप्ट होता है scales का, ठीक है। scales का कॉन्सेप्ट आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा। एक एग्जाम्पल से और ज्यादा इसको क्लियर कर लेते हैं और एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं कि वो एग्जाम्पल अपना क्या है। कि एक एग्जाम्पल आप लिख सकते हो कि design a vernier, design a vernier for a theodolite circle, ध्यान देना। और यहां से लिख देते हैं अपन एक एग्जाम्पल और उसको सोल्व करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, आपके समझ में आ जाएगा। तो एक क्वेश्चन है और क्वेश्चन आपको क्या कहता है कि डिजाइन, डिजाइन, और ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है गेट एग्जामिनेशन के अंदर। Design a vernier for a vernier for vernier for a theodolite circle, a theodolite circle, theodolite circle, theodolite circle के लिए एक जो है सर्किल के लिए आपका एक क्या करना है, आपको एक डिजाइन करना है वर्नियर का theodolite circle divided into degrees, divided into degrees, degree के अंदर डिवाइडेड है, divided into degrees and half degrees to read up to, and half degree, question को समझना, half degree, half degree, half degree read up to, read up to thirty second, ठीक है, थर्टी सेकेंड इसके अंदर दिया हुआ, हाँ थर्टी सेकेंड। तो अपन को इसको डिजाइन करना है, तो डिजाइन करने के लिए मेरे को क्या निकालना पड़ेगा, लीस्ट काउंट निकालना पड़ेगा। तो लीस्ट काउंट यानी कि मैं बात करता हूँ सॉल्यूशन की, तो सॉल्यूशन अपना क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन की मेरे को इसका लीस्ट काउंट निकालना है। और लीस्ट काउंट अपना क्या होता है, लीस्ट काउंट अपने पढ़ा है S upon N, S upon N. तो यहाँ पे एस यानी कि मेन स्केल के ऊपर आपकी रीडिंग, यानी कि जो आपका रीडिंग पढ़ सकता है वो आपका क्या तीस सेकंड तक पढ़ना चाहिए। तो ये एस की आपको वैल्यू देती है तीस सेकंड का, ठीक है, तीस सेकंड की, सेकंड दिया मिनट दिया है, सॉरी तीस मिनट दिया है ना, हाफ डिग्री, हाफ डिग्री दिया है, हाफ डिग्री बिल्कुल तीस मिनट आपको जो तीस मिनट दिया हुआ। हाफ डिग्री अपना क्या होता है अपने को पता है, एक डिग्री इक्वल टू सिक्सटी मिनट होता है। तो हाफ डिग्री आपका कितना हो जाएगा, तीस मिनट हो जाएगा। तो एस की वैल्यू मेरे पास में आ गई तीस मिनट। अब आगे क्या कह रहा है कि जो लीस्ट काउंट आपका डिग्री रीड अप टू, यानी लीस्ट काउंट आपका क्या है, लीस्ट काउंट आपका तीस सेकंड तक, तीस सेकंड तक ये पढ़ना चाहिए, तीस सेकंड तक पढ़ना चाहिए। तो तीस सेकंड का मतलब क्या हो गया मेरा, तीस सेकंड डिवाइड बाई सिक्सटी, यही तो हुआ, तीस second divide by sixty minutes, sixty minute अगर मैं मिनट की बात करता हूं तो आपका तीस डिवाइड बाई सिक्सटी मिनट आपका ये हो जाएगा। और अगर एन यानी कि कितने नंबर ऑफ डिवीजन उसके अंदर आएंगे, तो यहां से आप लिख सकते हैं कि thirty upon Thirty upon sixty is equal to किसके बराबर होगा आपका, वो हो जाएगा आपका थर्टी अपॉन एन के बराबर, क्योंकि अपन को नंबर ऑफ डिविजन्स निकालना। तो यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ एन की वैल्यू, तो एन की वैल्यू आपकी निकल के आ जाती है सिक्सटी, यानी कि जो total number of divisions in on the vernier, on the vernier आपके कितने हो जाएंगे, सिक्सटी हो जाएंगे। बताओ ये चीज़ समझ में आई कि नहीं, ये चीज़ समझ में आई कि नहीं। कुछ नहीं किया अपन ने, एस अपॉन एन किया है किसके बराबर, जो आपको वैल्यू दी हुई है, यानी कि जो लिस्ट काउंट दिया हुआ है उसके बराबर अपन ने इसको रखा है। अपन को पता है लिस्ट काउंट कितना होता है, एस अपॉन एन होता है, और एस की वैल्यू मैंने रख दी है, एस की वैल्यू थर्टी रख दी, एन मेरे को निकालना है, और लिस्ट काउंट आपका कितना हो गया थर्टी अपॉन सिक्सटी, यानी कि तीस मिनट, सॉरी तीस सेकंड तक ये आपको पड़ सकता है। तो अपना अगर इसको मिनट में मैं चेंज करता हूं तो मैंने क्या कर दिया, थर्टी अपॉन सिक्सटी कर दिया, और यहाँ से मेरी जो एन की वैल्यू निकल के आई है, एन की वैल्यू मेरा निकल के आया वो कितना आया साठ, यानी कि number of, number of divisions on the vernier कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी हो जाएगा। ठीक है, चलो अब मैं यहाँ से थोड़ा सा एक चीज और अपन डिस्कस कर लेते हैं साथ के साथ, वो अपनी क्या है, एक है आपका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन मैंने आपको जो क्लास के स्टार्टिंग में बात करी थी, और अभी भी इसके जो थोड़ी सी अपन चर्चा कर लेते हैं कि रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन अपना क्या होता है। उसके बाद में अपनी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसके अंदर अपन श्रंक फैक्टर, जो आपका श्रंक फैक्टर है, श्रंक स्केल है और आपका ग्राफिकल स्केल है, उसके अपन बात करेंगे। और ग्राफिकल स्केल के बाद में उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेंगे अपनी जो है उस क्लास के अंदर अपन चर्चा करेंगे। तो यहाँ से आप जो है रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन को अगर आप कैसे लिखते हैं तो इसको मैं लिख देता हूँ आपका रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, ठीक है, फ्रैक्शन, फ्रैक्शन, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन की अगर मैं बात करता हूँ जिसको शॉर्ट में अपन लिखते हैं आर एफ, ठीक है, आर एफ। तो आर एफ अपना क्या होता है कि R F is the ratio of, ratio of the distance on the map, distance on the map, ये क्या होता है आपका ratio of distance, distance on the map, the map upon distance on the ground, distance on the ground, ये दोनों का रेशियो होता है। क्या होता है, दोनों का रेशियो होता है, वो अपना क्या होता है, वो अपना होता है आर एफ, यानी कि रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। जैसे कि अगर आपका एक सेंटीमीटर किसके ऊपर दिखा रखा है, एक सेंटीमीटर आपका डिस्टेंस ग्राउंड पर कितनी दिखाई हुई है, आपको दिखाई हुई है सौ मीटर, कितना सौ मीटर आपको दिखाया हुआ है। तो इसका आर एफ कितना हो जाएगा, अगर मैं आर एफ निकालता हूं तो एक सेंटीमीटर मेरा शो कर रहा है कितने को, सौ मीटर को, तो ये क्या हो जाएगा मेरा हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो इसका आर एफ जो निकल के आएगा वन अपॉन टेन थाउजेंड निकल के आ जाएगा। तो अपना जो आर एफ हो जाएगा वो वन अपॉन टेन थाउजेंड हो जाएगा, क्योंकि दोनों डिवीजन आपकी जो है यानी दोनों की यूनिट्स आपकी सेम रहेगी, तो वन अपॉन टेन थाउजेंड आपका निकल के आ जाएगा। और इसको बोलते हैं अपन आर एफ यानी कि रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका होता है। और यहाँ से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि which, which scale is the smallest और लार्जेस्ट। तो आपका एक क्वेश्चन पूछा गया, मैं आपको बता देता हूँ।
कि क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया है इससे रिलेटेड। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि when one centimetre on a map, question आपसे पूछा गया है और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन क्या पूछा गया है, उस क्वेश्चन की अपन चर्चा कर लेते हैं कि उसका आरएफ आपको फाइंड आउट करना है। और आपसे पूछा है कि when one centimetre on a map, question आपका क्या है, when question आपका है when one centimetre, one centimetre, question आपको दिया है, मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ। When one centimeter on a map, one centimeter on a map, on a map represents ten meter, represents, represents ten meter on the ground, on the ground, on the ground. अगर ग्राउंड की बात करता हूं तो वो आपको टेन, टेन मीटर दिखा रहा है। The representative fraction of the scale is, the RF of the scale, scale is, इस स्केल का आपको आरएफ बताना है, आरएफ बताना है। The representative fraction of the scale is, is, और आपको ऑप्शन दिया है, ऑप्शन नंबर ए वो दिया आपका one upon ten thousand, sorry ten thousand. B option आपको दिया है इसके अंदर, वो दिया है one upon ten. C option आपको गिवन है, वो आपको दिया वन अपॉन हंड्रेड, और डी ऑप्शन आपको इसके अंदर गिवन है, वो आपको दिया है one upon one thousand, one upon one thousand. आपको जो टिक मार्क करना है कि सही कौन सा होगा, तो अपन को पता है कि एक centimetre is equal to ten metre दिया हुआ है, तो आर एफ मेरे को निकालना है। तो आर एफ निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, one upon ten, one upon ten यानी कि ये सेंटीमीटर में, ये मीटर में, मीटर को मैं सेंटीमीटर में चेंज कर दूंगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन अपॉन टेन इंटू एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं सौ, और इसका राइट आंसर मेरा हो जाएगा वन अपॉन थाउजेंड, यानी कि वन अपॉन थाउजेंड, यानी कि D option is the correct, D option is the correct. ये आपका जो इसका सॉल्यूशन होता है कि किस तरीके से, और ये क्वेश्चन आपका एसएससी एग्जामिनेशन 2014 के अंदर पूछा गया है, एसएससी, एसएससी 2014 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। ऐसे ही क्वेश्चन आपसे जो पूछे जाते हैं कि किस तरीके से अपन को आरएफ फाइंड आउट करना होता है। यह आपको दे देगा कि which scale shows the largest value या लार्जेस्ट डिस्टेंस, और वहां पे आपको जो तीन चार आरएफ दे दिए होंगे और उनसे आपको निकालना है कि कौन सा स्केल के अंदर बड़ा है या कौन सा स्केल इसके अंदर छोटा है। वो अपन ऑब्जेक्टिव टाइप जो सीरीज लेके आएंगे उसके अंदर अपन जो उस टाइप की क्वेश्चन की सारा डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो ये अपना हो गया यहाँ तक कंप्लीट। अगली क्लास के अंदर अपन पढ़ेंगे श्रंक स्केल, जो आपका श्रंक स्केल क्या होता है, श्रंक जो श्रंक फैक्टर है उसकी बात करेंगे, ग्राफिकल स्केल की बात करेंगे, और जो एरर्स आती है तो उन एरर्स के बारे में अपन जो है अगली क्लास के अंदर डिटेल से डिस्कस करेंगे। उसके बाद में अपन बात करेंगे लीनियर मेजरमेंट यानी चेन टेप एंड एरोज वगैरह जो आपकी रेंजिंग रोड वगैरह आती है, तो उनकी अपन जो है अगली क्लास के अंदर बात करेंगे। तो आज क्लास के अंदर इतना ही, अगली क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, thank you so much.